हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? होप सभी अच्छे होंगे दोस्तों। दोस्तों आज अपनी हंटर में हम एलईडी जो ब्लिंकर्स हैं, साइड इंडिकेटर जिन्हें आप कहते हैं, उसे हम लगवाने आए हैं। तो उसको मैं रॉयल एनफील्ड के शोरूम पे मैं गया और वहाँ मुझे मुझे ये मिला। आ, मैंने इसका ऑर्डर लगा रखा था, ये अवेलेबल नहीं था, मुझे ये ग्लॉसी ब्लैक वाला चाहिए था तो मैंने उसे मंगवा लिया। और दोस्तों अब इसकी जो टोटल कॉस्टिंग मुझे पड़ी है वो लगभग फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास है। और मुझे ये चूँकि सेम डे नहीं लग पाया था तो मुझे इसमें बाद में लेबर कॉस्ट लगना है। इसमें लगभग हंड्रेड रुपीज़ का लेबर कॉस्ट है। दोस्तों ये पूरा प्रोसेस कैसे किया गया आप देख सकते हैं। सबसे पहले आगे वाली ये जो हेडलाइट की ग्रिल है वो ओपन की जा रही है और इसमें दोस्तों काफ़ी प्रोसेस हैं। और मैं ये कहूँगा कि आप इसको जो है ऑथराइज रॉयल एनफील्ड के सेंटर से ही लगाएं। यहाँ पे मुझे एक जो मैकेनिक मिले, ये काफ़ी वेल एक्सपीरियंस थे और ये हमारे यहाँ के लोकल जो रॉयल एनफील्ड का शोरूम था वहाँ पर ये काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने लगाया। और स्टेप बाय स्टेप आप देख सकते हैं दोस्तों कि किस तरीके से ये पूरा काम किया गया। और इसकी जो मुझे क्वालिटी है वो काफ़ी सही लगी और थोड़ा सा इसका प्राइस ज़्यादा है, लेकिन चूँकि अब ये अभी आपके लोकल मार्केट में दूसरे टाइप के इंडिकेटर्स नहीं हैं और जिसको इसमें लगाया जा सके, तो मैंने मैं इस पर गया और और देखिए किस तरीके से दोस्तों ये फ्रंट जो हेडलाइट के आसपास की जो वायरिंग है उसको उसमें निकाला जा रहा है। ये पुराने इंडिकेटर्स जो हैं इसको निकाला जा रहा है और इसके बाद उसकी जगह नए इंडिकेटर फिट कर दिए जाएंगे। देखिए ये काफ़ी तारों का जाल है। आ, तो दोस्तों ये से कोई मतलब बाहरी मैकेनिक अगर करेगा तो कुछ समस्या आ सकती है। तो आप मैं सजेशन यही दूंगा कि आप ऑथराइज सेंटर से ही कराएं। देखिए ये राइट साइड का इंडिकेटर लगता हुआ। इसके कुछ साथ में कुछ एसेसरीज़ भी आती हैं जिनके थ्रू ही ये आपके इंडिकेटर्स साथ में पूरी तरीके से फिक्स होते हैं। ये पूरा विंडशील्ड निकालना पड़ता है। और देखिए दोस्तों ये विंडशील्ड जो है दोबारा लगाई जा रही है और ये दोनों फ्रंट के इंडिकेटर लग गए हैं। दोस्तों इसके बाद जो है बैक साइड के इंडिकेटर्स लगेंगे। देखिए इसमें आप जो पुरानी जो इसकी जो पैकिंग पॉली पॉलीथीन थी, अब इसके बाद देखिए आपको कैसा लुक आ रहा है। ग्लॉस फिनिश में है तो ग्लॉस फिनिश वाले काफ़ी अच्छे लगते हैं इंडिकेटर्स। तो दोस्तों ये कुछ इस टाइप का लुक। और इसके बाद दोस्तों ये पीछे की साइड का ये पूरा ओपन होगा हिस्सा। देखिए दोस्तों ये किस तरीके से ओपन हो रहा है। और आगे वाला जो हिस्सा था ये इजी था इंस्टॉल करना, लेकिन ये जो पीछे वाला हिस्सा है ये काफ़ी टिपिकल है। इसमें नीचे के पूरा मडगार्ड, ये पीछे की जो बैकलाइट्स हैं, ये रेड वाली जो आपको दिख रही है ये पूरी निकालनी पड़ेगी।
और अंदर का मड फ्लैप निकालना पड़ेगा और ये पूरा निकाल करके उसके बाद ये पूरी हेडलाइट ओपन होगी, सॉरी टेल लाइट ओपन होगी और फिर दोनों ब्लिंकर से पुराने वाले निकाले जाएंगे और उसकी जगह आपके नए LED ब्लिंकर्स लग जाएंगे। तो दोस्तों ये देखिए पूरा प्रोसेस मेरा दिखाने का एक एम ये रहा कि जितने भी व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं वो आसानी से देख लें कि हमें किस किस प्रोसेस से होकर के जाना पड़ेगा, जिससे कि ये पूरा देखिए इस तरीके से मडगार्ड ये पूरा पीछे वाला निकल जाता है। इसमें वायरिंग के कुछ चीज़ें हैं वो पूरा निकल गया और ये एक अलग से इसमें प्लास्टिक का पूरा एक कवरिंग लगा होता है जिससे कि वो पूरा जो है हिस्सा ढका होता है। तो देखिए दोस्तों ये जो है इसके थ्रू ये पूरा जो है खोला जा रहा है, ये मडगार्ड निकल गया और उसके बाद जो है ये हमारी पीछे की टेल लाइट, इस टेल लाइट को फिर अंदर से ओपन किया जाएगा और फिर दोनों साइड के जितने भी ब्लिंकर हैं वो लगाए जाएंगे। ये फ्रंट के ब्लिंकर्स पे भी जो है ये लगा हुआ था पॉलीथीन। ये देखिए सामने से कुछ ऐसा लुक आता है। तो दोस्तों ये देखिए पुरानी वहाँ पर एक HUNTER खड़ी थी उसका लुक, और ये देखिए ये अपनी बाइक का लुक। देखिए काफ़ी अंतर है दोनों में और ये काफ़ी जो उसका चार्म है बाइक का वो बढ़ा देता है, इसलिए मैं इस LED ब्लिंकर्स पे गया। देखिए ये पूरी LED टेल लाइट जो है ये ओपन हो गई है। अब इसकी जगह पे हमारे नए LED ब्लिंकर्स लगाए जा रहे हैं। हाँ देखिए दोस्तों ये और पूरी बाइक में सब कुछ ही LED था, केवल ये पीछे के ब्लिंकर्स में सब हेलोजन ही था। सॉरी मैं भी चीज़ भूल गया, हेडलाइट भी हेलोजन ही है। अब मुझे हेलोजन का थ्रो काफ़ी अच्छा लगता है बाकी बाइक्स के जो एलईडीज़ लगी होती हैं उसके कंपैरिजन में। देखिए ये, ये पूरी तरीके से ओपन हो चुका है, कुछ पीछे से ऐसा आपको दिखेगा। ये देखिए दोस्तों दोनों LED ब्लिंकर्स लग गए हैं। ये थोड़ा सा टिपिकल काम है, थोड़ा सा समय लगता है। मुझे कुल जो है इसमें लगभग एक घंटे का समय लगा था, जबकि जो हमारे ये मिस्त्री साहब थे ये, ये पूरा समय सिर्फ इसी बाइक पे रहे, हमारी HUNTER पे ही, और तब भी एक घंटा लग गया। तो दोस्तों ये टाइम टेकिंग है। देखिए इसमें कुछ नट अगर इधर से उधर हो जाएंगे तो उसमें बड़ा सोचना पड़ता था। तो ये चूँकि ये स्किल्ड थे ये, तो इन्हें सब कुछ पता था, तो इन्हें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई, तब भी एक घंटा तो लग ही गया दोस्तों। तो दोस्तों ये देखिए इस तरीके से फिर ये दोबारा रीफिटमेंट हो रहा है। इसके साथ दोस्तों एक रिले आता है और जो मेन वायरिंग के साथ लग जाता है, वो एक अच्छी चीज़ है कि जिससे कि जो ब्लिंकर्स का जो लोड है या एनीथिंग जो भी मतलब सर्किट पूरा होना होता होगा, वो प्रॉपर रहता है। अलग से अगर हम लगवाते हैं मार्केट से तो उसमें हमें वो चीज़ रिले और वो सब चीज़ें नहीं मिलती हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये सारी गार्ड का जो नट था वो टाइट हो गया। और देखिए अब ये ब्लिंकर्स पूरे कंप्लीट हो गए हैं। अब इनका हम देखिए एक लुक देखते हैं, ये पॉलीथीन रैप ऑफ करते हैं तो काफ़ी ग्लॉसी फिनिश है और बाइक के साथ, अपनी HUNTER के साथ काफ़ी मैच करती है। तो देखिए देखिए दोस्तों कुछ इस टाइप का लुक है पीछे से। और इसके बाद जो है दोस्तों एक पूरा, ये देखिए दोस्तों, ये जो मैं आपके रिले की बात कर रहा था वो यहाँ से जो ये जो पार्ट जो नीचे लटका हुआ है यही है। इसको अंदर वायरिंग में ये पूरा फिट हो जाएगा और इसका पूरा सर्किट पूरा हो जाएगा दोस्तों। और इसको लगाने के लिए पूरा ये जो, ये देखिए दोस्तों, ये पूरा मेन वायरिंग में इसका सॉकेट पहले से बना हुआ था और इसको दोबारा लगा दिया जा रहा है ताकि कोई भी सर्किट में आ, कोई फॉल्ट ना हो। देखिए देखिए दोस्तों, ये प्लग एंड प्ले का सिस्टम है, इसमें कोई भी वायरिंग से छेड़खानी करने का कोई मतलब नहीं है, आराम से लग जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें दोस्तों कुछ वायरिंग में आ, कोई समस्या नहीं आनी है। देखिए अब सीट लग रही है, अब ये गाड़ी हमारी पूरी हो गई है लगभग। और इसको अब एक बार हम चेक कर लेते हैं और देखते हैं एक चेक का फाइनल चेकआउट लुक। और मुझे तो देखने में काफ़ी अच्छा लगा दोस्तों, आप कमेंट में बताएँ कैसा लगा। तो दोस्तों ये कुछ ऐसा लुक है। और दोस्तों ये आपके सामने ये एक सिनेमेटिक शॉट, इसको एंजॉय करिए दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें। Thank you दोस्तों।